अबी रिसेंट्ली मेरे एक टीम मेंबर ने मुझे काफी इंटरस्टिंग से स्टोरी बताई एक बात बताई जो उसके साथ हुई उसने बताई को एक खास दोस्त है जो अभी कैनेडा जाने वाला है पढ़ाई करने के लिए और पढ़ाई करने के लिए ये सारी चीज़ों के लिए उसका 40 लाग रुपे का खर्चा आने वाला है नो ये चीज़ को इसलिए इंटरस्टिंग नहीं लगी क्योंकि 40 लाग रुपे दे रहा है वो सिफ पढ़ाई करने के लिए interesting उसे इसलिए लगा because उसका ये जो दोस्ट था न वो उसे बहुत average family का लगता था उसकी lifestyle भी बहुत normal सी थी वो एक तुटी screen वाला mobile use करता था कहीं कुछ खरीदने जाता था उसके साथ तो बहुत bargain करता था महेंगे कपड़े नहीं खरीदता था और दो साल पुरानी एक स्कूटी यूज़ करता था और उसके जो father थे वो भी जरा भी अमीर दिख्के नहीं आते थे बहुत normal family से लोग लगते थे लेकिन जैसी उसको ये 40 लाग रुपय वली बात पता चली तो उसके अंदर curiosity आ गया उसने जाके पूछा किया तरे father exactly करते क्या है कोई government job में बड़ी post पर है क्या या कोई high post पर वो काम करते है तो उस दोस्त ने बताया कि नहीं नी उसके जो father थे ना वो असल में एक builder थे तो उसने बुला अच्छा अच्छा builder थे तो obvious कि हाँ builder लोग तो बहुत पैसे कमाते हैं लेकिन उसके दोस्त ने बता नहीं ऐसा भी नहीं है जो builders का उसका काम था ना वो तो उसके father ने बहुत पहले ही छोड़ दिया है तो उसने पुछा अच्छा तो फिर पैसे आ कहा से रहे हैं जिसके ओपर उसने बहुत hesitate करते हुए बताया कि actually बात ही है ना कि उसके father के 49 flats थे उसके city में जिसकी वज़े से ही उन्हें कुछ नहीं करना पड़ता था हर महीने बस वो rent collect करते हैं और इससे ही उन्हें बहुत सारे पैसे आ जाते हैं नो यह चीज़ सुनते ही उसके होश उड़ गए बिकोस हाँ मेरे team member को यह तो पता था कि उनके 2-3 flats है जिसमें से एक में वो रहते हैं एक में इसका दोस्त रहता था और एक rent पे दिये थे बट 49 flats होंगे यह उसने कभी नहीं सोचा था इसलिए वो बहुत शॉक हो गया था और इसके बाद फिर उसने बातों बातों में बोला अच्छा तो इतने flats है तो बेच रहे होंगे तब ही जाके इतने पैसे हैं के 40-40 राग रुपए ता के तो पढ़ा ही कर सके तो उसने बोला नहीं नहीं कोई flat flat नहीं बेच रहा है मेरे डैडी के पास actually मैं ना Infosys और ऐसी कुछ companies के shares है जो उन्होंने 1999 में खरीदे थे जब वो पैदा हुआ था उसके future के लिए अब यह सारी चीजों से और ज़दा interesting लेगी because सच बात तो यह थी ना कि इसके जो father थे ना वो इतने ज़दा पड़े लिखे नहीं थे आप बोल सकते हो बहुत ज़दा intelligent भी नहीं लगते थे और normal से ही लगते थे लेकिन हाँ एक बात थी जो उसके दोस्ते उसे बताया कि उसके जो father है ना वो बहुत अच्छे investor है उनकी जो financial knowledge है ना वो बहुत strong है और वो ऐसी बहुत सारे चीज़े उसको भी सिखाते रहते है इसलिए जब वो class 10th में ही था तब से ही वो investing कर रहा था और इसलिए आज उनके पास इतने सारे पैसे आप बोल सकते हो अब देखो दोस्तो maximum लोग जब ना अमीर लोगों को देखते है ना तो कई बार उनके दिमाग में आता है कि यार ये लोग ना बड़ी किस्मत वाले लोग है किस्मत इनकी इतनी अच्छी निकल गई है इसलिए ये लोग इतने पैसे कमा पा रहा है लेकर अगर आप थोड़ा डीप में जाके देखोगे ना तो ये जबते भी अमीर लोग बनते है वो लोग एक्च्छल में कुछ स्टेप्स को फॉलो करते है कुछ रूल्स को फॉलो करते हैं जिसकी वज़े से आप देखना हो लोग इतने पैसे कमा पाते हैं ये जो मेरे टीम मेंबर का दोस्त था उनके फादर ने भी इन स्टेप्स को फॉलो किया था कौन से वो स्टेप्स? वेल इस स्टेप के बारे में न जोज सैम्यूल क्लैसन अपनी बुक तर रिचेस्ट मैं इन बैबिलोन में बताते हैं और इसी बुक के रूल्स कहीं न कहीं इनके फादर ने भी अपलाई के थे जिसके और जिसे वो इतने अमीर बन पाये थे ना इस बुक में ना ओथर ने आरकाट की स्टोरी बताई है और उसकी स्टोरी से बताया है इस सारे लेसंस को लेकिन वो मैंने अल्रेडी कवर कर चुका है उसकी स्टोरी के थूरू इस वीडियो में तो आप आई बटन में जाके वो वीडियो देख सकते हो अभी मैं आपको साथ स्पेसिफिक वन बाई वन स्टैप्स बताने वाला हूँ साथ रूल्स बताने वाला हूँ इसलिए आप इन साथ हो स्टैप्स को फॉलो करना स्पेशली स्टैप नॉम्बर सेवन जो मैं खुद भी ज्यादा फॉलो करता हूँ अभी स्टार्ट करते हैं स्टैप नॉम्बर वन से जो है स्टार्ट धाय पर्स टू फैटनिंग एक शायरी जो बहुत ज़्यादा फेमस हो गई थी मैंने टिक टॉक पर बहुत पर देखा था वो यही थी कमाया जैसे उसी शान से उलाया भी कभी भी नोट पे हमने रबर नहीं बागा यह जो शायरी है वो सुनने में बहुत अच्छी रखती है थोड़ इंस्पारीम गी लगती है लेकिन अगर आपको एक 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 जी अपिकूर जीना है तो एक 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 एकजएक्श को आपउजिट करना पड़ेगा आपको strike philosophy को follow करना चाहिए जहां आपको आज थोड़ा struggle करना पड़ेगा ताकि आपका future अच्छा हो सके ये strike philosophy बोलती है इसी philosophy से आता है पहला lesson जो कि है अपने purse को मोटा करना मतलब पैसे को save करना, start करना सबसे पहला सबसे basic step जो आपको follow करना ही पड़ेगा मतलब आपने भी notice क्या होगा कई बार हम लोग के अंदर motivation आता जोश आता है कि हम लोग ये करेंगे वो करेंगे जिम जाएंगे, बुक पढ़ेंगे, पैसे save करेंगे, इंवेस्ट करेंगे लेकिन जोश जो होता है बहुत limited time के लिए होता है जिसके बाद जोश खतम हो जाता है और फिर हम लोग वो चीज को आपिस से करना ही पाते है हम लोग 24-7 हमेशा motivated नहीं रह सकते है इसलिए बेटरी है कि हम save करने के लिए strategy बना है अब दिखो saving करने के लिए दो चीज का होना बहुत जरूरी है पहली चीज ये clarity होना कि आपको save कितना करना है और second कैसे save करना है ठीक है जिसमें आपको कम से कम discipline लगे और investment होते रहे दोनल चीजे में आपको बताता हूँ एक certified financial planner CEO of the Institute of Financial Wellness Eric Sussman कहते हैं कि मैंने अपनी career में notice करा है कि देखो जादे तो लोग पैसे कमा लेते हैं लेकिन उनके पैसे सारे bills पे करने में अपनी खोयशों को पूरा करने में खतम हो जाते हैं जबकि उनको financial अगर बड़ा बनना है तो उनको तीन step के process को follow करना चाहिए सबसे पहले आपको अपनी income और expenses को calculate करना है कि आपको survive करने के लिए minimum कितने पैसे चाहिए उसके बाद आपको aim यह रखना है न कि आप अपनी income का 20% सेफ करो या फिर starting में at least 10% सेफ करो जैसा The Richest Man in Babylon book में भी बताया गया है और फिर last step है कि आपने जो amount decide किया है 10% या 20% का जो आप सेफ करोगे वो आपको महीने के end में नहीं बलकि महीने के starting में ही save कर दिना है और ऐसा सोचना है कि आपके बास बस इतनी income आई थी जैसे कि for example अगर आप 1,001 रुपे कमा रहे हो तो 10,000 पहले ही side में रख लो जैसी income आती है वैसी 10,000 को side कर दो और ऐसा सोचो कि आपको 90,000 ही income आई है और यह automatically करने के लिए आप SIP का help ले सकते हो चीजों को automation पर डाल सकते हो कई सारे apps जो आपको यह करने में help करेंगे जिससे जैसी आपके पैसे आएंगे वैसे ही वो अलग account में चले जाएंगे या फिर कहीं investment में लग जाएंगे इससे क्या होगा कि आपको discipline के ओपर depend होने की जरूवत नहीं पड़ेगी तो पहला step तो यही है कि start saving money वो भी इस strategy के साथ second step आता है control the expenditures तो यह 1970 में ऐसा लग रहा था कि जो oil है वो खतम हो जाएगा क्योंकि global economy बहुत तेजी से grow रही थी लोग के पास बहुत पैसा आ रहा था जिसके जिसे लोग बहुत गाडिया खरीद रहते और जिसके जिसे oil, petrol, gas यह सारी चीसे बहुत ज़दा यूज हो रही थी सबी लोग oil के ओपर बहुत ज़दा dependent थे और fortunately oil खतम नहीं हुआ क्यों? वेल ऐसा नहीं था कि हमको और बहुत सारे oil के ख़जाने मिल गए हम double, triple oil निकालने लग गए जमीन से नहीं बलकि हुआ यह कि इस oil crisis को overcome करने के लिए factories ने ऐसी machines बनना स्टार्ट कर दी जो energy efficient थी सभी cars और machines जो oil के use कर दी थी उनको उनने efficient बनाने पर काम किया जिसके वज़े से 1975 तक US में oil और gas का जो production था वो 65% तक बढ़ गया और energy की जो conservation और efficiency थी वो double से भी जादा हो गई थी ऐसी दुनिया ने आपकी energy wealth को बढ़ा लिया बेना energy को बढ़ा है इसी स्टोरी से समझना यह है ना चीज़े बेटर हो सकती है और यही है सेकंड स्टेप जो कही नहीं live below your means के बारे में बताता है कि अगर बेसी के लिए आप एक लाख रुपे कमाते हो तो हाँ आप एक लाख की lifestyle जी सकते हो लेकिन वैसा मत करो आप एटलीस 90,000, 80,000 ऐसी lifestyle जीने की कोशिश करो जिसके अंदर बस इतने ही खर्चे होता है पिर थर्ड स्टेप बाता है make, die, gold, multiply लेको रॉबर्ट के वसा के अपनी बुकरिजिटाल पोड़ एटमेस के बारे में बहुत डेटल में बताते हैं वो बोलते हैं कि जब तक एना आपके पैसे आपके लिए काम नहीं करते है तब तक आप पैसे के slave बन कर रह जाओगे और अगर आप चाहते हो कि आप पैसे के slave ना बनो बलकि पैसे को अपना slave बनाओ अपना knocker बनाओ तो उसे आपको काम पर लगाना पड़ेगा काम पर कैसे लगा सकते है Tsla काम पर लगाने के कई सारा अलग rap options होते है जैसके कि आपको मैंने starting के story में बता है जो मेरे टीम मेंबर के friend के dad थो उन्होंने कैसे अपने पैसे काम पर लगा है उन्होंने real estate में investment किया उन्होंने शेर्ज में इंवेस्टमेंट किया ऐसी आप भी सोचना स्टार्ट करो कि कहां अपने पैसे को लगा सकते हो ऐसी जगा जिसके जिसके जिसे फिर आपके पैसे डबल ट्रिपल होना स्टार्ट हो जाए आपके पैसे आपके लिए काम करना स्टार्ट कर दे इसके लिए वार्न बफेट का एक वार्ण बफेट का है तरस्ट मेरा भी जो डीबीसी पॉड़कास्ट है जो मैं आपने जीशांची चैनल पर डालता रहता हूं उसमें मैंने कई सारे फाइनस के रिटर से बात करें इसके बहुत स्मार्ट लोग अन लोग से बात देगा है उन लोग से भी एगा क्या बार पूछा है कि अगर कम पैसे रहेंगे तो का इनवेस्ट करना चीए सबी लोग बोलते हैं कि आपने आपके उपर पैसे को इनवेस्ट करो अगर आपके वास 5-10,000 है तो ऐसा है नहीं कि आप स्टॉक मार्केट में डालोगे तो सब करोरपती बन जाओगे या फिर 5-6,000 रुपै से क्रेडिंग करोगे तो करोरपती बन जाओगे बहुत प्रोबैमिलिटी बहुत कम है इंसेट ये करो कि आप 5-10,000 रुपै आप लुट पर इंवेस्ट करो अपनी स्किल बढ़ाने पर इंवेस्ट करो इसके वज़ेसे ही आप एक घंटा काम करके भी एक लाग रुपै कम आपके लिए बहुत एजी होगा अमीर बनना इसके बारे में और बाद में बात करेंगे अभी आते हैं हम फूर्ट स्टेप ते गार्ड दाय ट्रेजर फ्रॉम लॉस अब दुक मैने पिछले स्टेफ में बोलाए आपका इसके लिए ऐसके ये प्यूं अपको यापम को मिलेगे ये जो देण 17-8 डियुलिव 세계 लगती है बट चिल लोग लालज के चिकर में इसे जगप पर इन्वेस्ट कर देते हैं जिसके जिसनका लॉस हो जाता है ऐसे ताइम पर आपको थोड़ा बैरेंस रखना है आपको समझना है कि आप थोड़ा इन्वेस्ट करने वाला है या फिर बस कोई स्काम चल रहा है यह इसे कमाना पड़ेगा ताब आ सकता है लेकिन वो जो चलेगा वो अपीस नहीं आए इसलिए याद रखो आपको यहां पर थोड़ा कॉश्यस होके खेलें ऐसी जिगह पर इन्वेस्ट करो जो सच में ट्रस्ट वादी है ना के बस आसे लोगों पर जब्ट रखने के लिए लेगा इसके साथ यह भी समझो ऐसा है नहीं कि कहीं पर आप कम पैसे डाल रहे है तो इसका मतलब आपको कम रिटेंजी मिलेंगे नहीं जिसका बिसलिए मतलब ही है ना कि अगर उनके पास 100 रुपे है तो वो 100 रुपे को ऐसी जगह पर इन्वेस्ट करने जदे जाते हैं ज इसके समझो फोर इकजेंपल अगर वो 5 सेथा रुपे इन्वेस्ट कर रहे हैं एक हजार के पाच अलगर के इन्वेस्ट मेंट ले रहे हैं तो अगर चार जगें उनकी इन्वेस्ट मेंस्ट हैं तो बही उनको कई बार 5 सेख्या कमा के देता है और कभी वो सिर्ट गण कि आप भी ऐसी जगाँ इन्वेस्ट कर सकते हो, लेकिन हाँ सोथ समझ के अच्छे से रिसर्च करें, ऐसी जगाँ इन्वेस्ट करो, जहां पर आपको जो रिटर्स मिल रहे है ना इन्वेस्टमेंट के हिसाब से, वह काफी ज़्याद डबल ट्रिबल चॉबल पाज गुना ज कि अगर आप एक घर ले रहे हो, बहुत महेंगा घर ले रहे हो, और आप उसको खुद को यूज कर रहे हो, तो आपका एसे जगह पर इन्वेस्ट करना है, जो आपको काफी प्रॉफिट कमा के देए, अब घर एक काफी अच्छे इन्वेस्ट हो सकता है, च्छता स्टेप ह कई लोग यह गल्दी करते हैं कि अज आज कमा रहे हैं, उसके उपर इनके सारे बिल्स पे होते हैं, सारे उनका फ्युचर दिपेंड होता है, उनके करन्ट जॉब पर, जब की समझधार लोग होता हैं, वो लोग देखना हमेशा फ्युचर के बारे में सूचते है, वो इसके देड ने अल्रेडी शाह लेकर रखे ते जो उनने फिर बात में बेच दिये इसके उनके उपर बड़ा लोड पढ़ा ही कराने के ऐसी आप भी फोड़ा बहुत फुचर प्लान करके रखो यह आपको बहुत है इसके टोटल मशनी में कोवर बुक महीं बीव अथर बतात आपने आप के लिए तया बताना गया लिए डान अग्यच्व packaging है नाद रिणば से ओझ में पोड़ा यह स्कूइठ ऑगा है जिया तो यह ने इतना साल काम किया है साथ-में यह मुझे वैचर से रिलेट, एप से रिलेट, इतना सारा नॉलेज हो गया, इतनी सारे मिर पास्किल्स आ गया है, ति मैं कहीं पर जाँगो मुझा आराम से जॉब मिल जाएगा, और बहुत अच्छा कासा पैकेज के साथ जॉब मिलेगा, और सेम गोस फो मी, अगर कलो कुछ भी हो जाता है, मै וש करते हैं, क्वादइशन करते हैं, यह रिलेट्ट जाएग हैं पधाखां आ इनीशियो की चाहिए, सबी कहा है तरहे आप सब पीछां के मेरे में इस सब्चा करूएं और साथ और एसे सारे इक्राइटि मेरेसे का काता है, ऊथ से करने का ळ flourishा है, तो क्या चाहितना, है था दिस्रिप्शन में गूगल फॉर्म के लिंक दी हुई है, वहाँ पर जाके आप गूगल फॉर्म बरो, तब आपको एक टेलीग्राम गुरॉप मिलेगा, मैंने फ्री कोर्स मनाया है, कॉंटेंट क्रेशन से रिलेटेट जो आपको मिल जाएगा, प्लस वो एक्स्लिउजव गूप में आपको अपडेट भी दिता रहूँगा कि कैसे मैं आपको कॉंटेंट केशन से लिएट चीज़े सिखाऊँगा, कैसे मिल के बहुत सारी चीज़े फूचर में कर सकते हैं, वो सारी चीज़े लिएट आपको एक्स्लिउजव इडिटेल् और गूप जोइंट करने के लिए आपको गूगल कॉंप भरना है, बस और कुछ नहीं करना है, वो भड़ दो, पक्का आप कॉंटेंट केशन में बहुत कुछ कर सकते हो, क्यों मैंने पिछले 6-7 सालों में बहुत सारी चीज़े की है, बहुत सारे अलग लग लग सोसे साफ और थेंक्यो सो मच जो आप विडियो को इतना लाइक करते हो शेयर करते हो जरूर करना और अगर आपको ऐसी बुक के लिए अपनी लाइफ को काइंड और स्टेबल कर दिया है, बहुत सी इंटरस्टिंग चीज़ होंगी, सच में आप बहुत से इंटरस्टिंग चीज़े ह हो सकती है और अगर आपको ऐसी बुक की समरी में लेते रहने हर संडे के लिए हर संडे लेका आता रहूंगा